मेटलाइजिंग और फ्लेम एस्प्रिंग तो बेसिकली मेटलिंग होता क्या है तो देखिए कुछ ऐसे कॉंपोनेंट हमें यूज करने होते हैं जिनका हमें डिफरेंट प्रोपर्टीज के जरूरत पड़ती है सर्फिस पर प्रोपर्टीज अलग होनी चाहिए अंदर कूर की अलग होनी चाहिए और कभी-कभी कंडुक्टिविटी वगर बदलना पड़ता है मतलब प्रोपर्टीज मेकेनिकल प्रोपर्टीज का होता है सर्फिस और अंदर के तरफ क्या होना चाहिए डिफरेंट होना चाहिए तो ऐसे कॉंपोनेंट बनाने के लिए हम एक मेथड देपोजिट लेंगे उसके उपर कोई दूसरा मेटरियल डिपोजिट ले अब बोग्यक पर रहा हो सकता है नौन मेटल भी हो सकता है डिपेंड आप नरीकवार्मट अप्ड़ की पता चला कि हमें सर्फेस पर एस प्रोपर निमेट चाहिए जो कि मेटीं सेरामिक्स होती है तो हम ceramics को वहाँ पर deposit करेंगे, तो basically it is a process of making a deposit of other material onto the base material, so metallizing is the process of applying molten metal to a base metal, surface in the form of a fine spray that bonds to the base metal and forms a metal putting, तो यह जो deposit करने का method है, वो deposit करने का method भी कई सारे methods में classify किया गया है, जैसे metallizing जिसे हम अभी पढ़ रहे हैं, दूसरा होता है flame spraying, तीसरा होता है thermal spraying, इस तरहे से कई सारे classification किया गया है, यह classification इनकी basis पे है कि आखर deposit, जो इस material किया जा रहा है, वो metal है, non-metal है या combination है, इस तरिखे से हमका division किया गया, तो उसी में अगर deposition हो रहा है metal का ही, बेस metal के ओपर जो deposit material किया जा रहा है, तो इसे कहते है metallizing और इसे ही हम कहते है flame spraying, the metal to be sprayed is taken into powder or wire form, is fed into the oxyacetylene flame, there it melts by the heat of the neutral flame, gets atomized and blown by a stream of compressed air onto the base metal surface, where it spreads around and interlocks with projections, embed in pits and fridges quickly upon contact with the base metal, the sprayed material is generally applied in layers less than 0.25 mm, तो basic हाँ पर एक पूरा process को समझाए गया है, इस figure के थरू मैं आपको पूरा process से भी समझाता हूँ, तो देखिए माली जे, यह हमारा substrate है, base metal है, इस base metal के उपर हमें coating करनी है, यानि किसी दूसरे metals को deposit करना है, तो जिस metal को हमें deposit करना है, जो depositing material है, उसे या तो powder form में, आइदर wire क्या form में हम convert कर ले देखिए, तो यह देखिए, एक wire form में, यह blue lines आपको दिख रहा है, अब इस wire को आगे feed करने के लिए, ले जाने के लिए, हमने यहाँ बना रखा है wire guide feed rolls, तो दो roller के बीच में, आपने machining में, फॉर्मिंग में, जो है, wiring पढ़ा होगा, यहाँ वाइर ड्रॉइंग, उसी तरिकर से यहाँ पर wire guide feed rolls है, जैसे कि आप गन्ना से रस निकालने के machine दिखते हैं, तो roller होते है, roller के बीच में, गन्ने को क्या किया जाए, पास किया जाता है, तो ऐसे ही यह दो roller है, roller का काम है, हलका से compress करके इस wire को आगे दिखरना, अब यह जो wire हम feed कर रहे हैं यह जो wire हम लोग यहाँ पर feed कर रहे हैं, इस wire को क्या करना होता है, कि हमें with the help of heat, हम इसे melt करेंगे, उसके लिए हम यहाँ पर oxy acetylene flame करते हैं, oxy acetylene, जो welding होता है, वहीं सबने लिया गया है, oxy acetylene flame, इसका यह देखी, यहाँ से पास होता रहता है, oxy acetylene flame, इसके कई सारे layer हैं, अंदर के layer पर wire जा रहा अंदर, और उसके उपर layer से oxy acetylene flame को यहाँ पर transfer किया जा रहा, भेजा जा रहा है, अब यह oxy acetylene flame क्या करेगा इसको melt कर देगा है ना जब flame में भी कई सारे flame होती है oxidizing flame, neutral flame, carburizing तो हमने यहाँ पर neutral flame को लिया हुआ है जब यह जो flame क्या करते हैं इसको atomize कर देती है atomize का मतलब यह जो wire था इसको छोटे-छोटे बहुत small particle में convert कर देती है small particle में convert कर देती है कि इसका surface area increase हो जाएगा अब इसको आगे भीजने के लिए एक हम blow method यूज़ करते हैं blowing का मतलब किसी compressed air को इस रास्ते से क्या करेंगे भीजेंगे और जो atomized form में metal है उसके यह blown कर देगा हवा अगे भीज़ देगा spray form में में कैसे पहुचा क्योंकि यह पहले से हो चुका है छोड़े पार्डिकल में convert हो चुका है तो बाइस स्ट्रीम ऑफ compressed air on to the base metal surface यहां पर इस प्रेइफ फॉर्म में बेस मेटल पर यह जो सब्क्रेट होई है बेस मेटल पर इसको बेजा जा रहा है आराउंड इंटर्लोक विड्व प्रोजेक्शन इस प्रोजेक्शन से क्या होता है? इस दूसरे से combined हो जाते है, embeid in pits थो यहां embed हो जाते है पेट्स मतलissa, इस पर यहां जबना हॉथे चोटब हैं, पूर्स बनाप्वण होते हम उसमें कहों होते हैं? base metal है वो तो cooled है उसको हमने हिटा नहीं है with the base metal the sprayed material is generally applied in layers less than 0.25 mm thick तो यह जो material हमने यहाँ पर भीजा है इसकी जो thickness बनाई जाती है generally इस method से वो 0.25 mm की thickness यहाँ पर coating की जाती है जो हमने deposit material किया है उसकी thickness कहती होती है generally 0.25 mm थिक होती है एक चीज और यहाँ से जो material spray किया जा रहा है atomized pom में और जो substrate है base metal इनके बीच की distance होती है generally 10 to 25 cm की बीच में रखी जाती है इस तरीके से हम किसी base metal के उपर किसी दूसरे metal को with the help of metallizing process हम वहाँ पर उसकी coating करते हैं एक deposition करते हैं